riveted connection and bolted connection होता है उसमें जो हमारे joints होते हैं वो दो तरीके के हो सकते हैं lap joint या तो butt joint lap joint क्या है एक plate के उपर दूसरी plate रखी then हमने rivet या bolts लगा दिये तो उसको हम lap joint बोलेंगे butt joint दो तरीके से हो सकते है single cover butt joint and double cover butt joint दो plates जिनको join करना है like this one and this one इसके उपर एक छोटी से plate और रखते हैं जिसको cover plate बोलेंगे then इसको connect कर देते हैं तो इसको हम single cover butt joint बोलेंगे and double cover name से ही पता चले है दो cover use करेंगे दो plates जिनको join करना है इनको साथ साथ रखते हैं इसके ऊपर and नीचे दोनों तरफ एक और plates रखते हैं then इसको rivet या bolts से join कर देते हैं तो इसको butt joint बोलेंगे है